Hi friends, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो में यूरो क्वालिफायर्स का मैच कवर करेंगे और ये मैच खेला जाएगा स्लोवाकिया और पोर्टुगल के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को टीम में लेकर चलना है और उन ग्यारह में से किसको कैप्टन और किसको वाइस कैप्टन देना है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में कंप्लीट दी जाएंगी, आप वीडियो को ध्यान से देखना। तो दोस्त, अब हम इन दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस पर नजर डालेंगे और वहां से ये पता करेंगे कि जब ये दोनों टीम आपस में खेलती है तो किस टीम के पास विनिंग की पॉसिबिलिटी हाई रहती है और दोनों टीम की फीफा वर्ल्ड रैंकिंग क्या है। तो चलिए पहले दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस को देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले हम बात करें फीफा वर्ल्ड रैंकिंग के बारे में। तो गई स्लोवाकिया फीफा वर्ल्ड रैंकिंग में फिलहाल के टाइम पर फोर्टी सेवन्थ पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें पोर्टुगल, फीफा वर्ल्ड रैंकिंग में ये फिलहाल टाइम पर नाइन्थ पोजीशन पर है। तो दोनों टीम की जो पोजीशन है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। पोर्टुगल आपको टॉप टेन में देखने को मिलेगी फीफा रैंक के अनुसार और स्लोवाकिया आपको आपको कम से कम सैंतालीसवें नंबर पे देखने मिलेगी। तो यहाँ से यही कंपैरिजन देखने को मिलता है। पोर्टुगल फीफा रैंक के अनुसार एक बेटर टीम है, लेकिन हेड टू हेड इन दोनों टीम के बीच में दो मैच खेले गए और दो मैच में से अभी तक स्लोवाकिया ने इस टीम के सामने एक भी मैच विन नहीं किया, बल्कि एक मैच ड्रॉ खेला है, एक मैच लॉस भी किया है। Attack wise zero point five goal per match score के, defence wise one point five goal per match score concede किया है। कहने का मतलब दोनों मैच में पोर्टुगल ने इस टीम के सामने परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार दिया है, अटैक वाइज भी और डिफेंस से भी। और पिछला मैच दो दोनों टीम के बीच में खेला गया था, वो दोनों टीम के बीच में दो हज़ार पाँच में खेला गया था और उस मैच को पोर्टुगल ने टू जीरो से विन कर लिया। और एक मैच दोनों टीम ने अटैक में ड्रॉ खेला, उस मैच में दोनों टीम ने एक एक गोल स्कोर किए, डिफेंस वाइज भी एक एक गोल कंसीड किए गए। तो कहने का मतलब हेड टू हेड के अनुसार फिर भी आपको पोर्टुगल यानी रोनाल्डो की टीम आगे देखने को मिलेगी। तो आज के मैच में कहीं ना कहीं एक फेवरेट टीम रोनाल्डो की यानी पोर्टुगल ही रहने वाली है। लेकिन हम बात करेंगे इन दोनों टीम का जो रिसेंट फॉर्म है उसका अनुसार दोनों टीम का अटैकिंग परफॉर्मेंस कैसा है और डिफेंस को लेकर कौन सी टीम फिलहाल के टाइम पर मजबूत है। तो चलिए सबसे पहले हम स्लोवाकिया के रिसेंट फॉर्म पर नजर डालते हैं। और हाँ दोस्त, इस मैच जो फाइनल टीम रहेगी ना वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है इसी वीडियो का टॉप के कमेंट में है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम से जुड़ने का फ़ायदा क्या है, देखो इस मैच की लाइनअप रहेगी, वो लाइनअप भी आपको फाइनल टेलीग्राम पर डाली जाएगी। और इस मैच में ग्रैंड लीग की और स्मॉल लीग की जो दोनों टीम रहेंगी वो भी आपको टेलीग्राम चैनल पर दी जाएंगी। तो आपको जुड़ना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको एक बेहतर prediction कर सकता हूँ। फाइनल टीम यूट्यूब पर देना थोड़ा मुश्किल होता है, ओके, क्योंकि लाइनअप के अनुसार कुछ चेंजेस होते हैं। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इस प्रकार की वीडियो ना, इस प्रकार की वीडियो आपको पूरे यूट्यूब में नहीं मिलेगी। चाहे तो आप इसी मैच की वीडियो को सर्च कर लो, बाकी से कंपेरिजन कर लो हमारी वीडियो में, आपको इतना स्टेट्स और डाटा जो मिलेंगे ना, एक कॉन्फिडेंस आपको एक बेहतर प्लेयर्स की मतलब एक बेहतर टीम बनाने में कहीं ना कहीं हेल्प करेंगे, क्योंकि आपको यकीन हो जाएगा कि हाँ यही चीज़ होने वाली है इस मैच में। वही मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। तो दोस्त पसंद आए तो एक लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ओके, तो चलिए सबसे पहले हम स्लोवाकिया के रीसेंट फॉर्म पर नज़र डालते हैं। अगर स्लोवाकिया के रीसेंट फॉर्म देखें तो पिछले छः मैच में से इस टीम ने तीन मैच में जीत हासिल की है, बल्कि तीन मैच में ड्रॉ भी खेला है, अभी तक लॉस नहीं किया, बल्कि अटैक वाइज 1.2 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस वाइज 0.5 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। तो फिलहाल के टाइम पर इस टीम का रिजल्ट काफ़ी शानदार है, अटैकिंग वाइज परफॉर्मेंस बेटर है, डिफेंस वाइज भी टीम जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती। जो पिछला मैच खेला था इस टीम ने वन जीरो से विन किया था, उस मैच में एक गोल स्कोर किया, लेकिन डिफेंस वाइज गोल कंसीड नहीं किया। और वो मैच जो खेला गया था ना लिचटेनस्टाइन के सामने खेला गया था, वो इतनी बेटर टीम नहीं जितनी आपको आज पोर्टुगल देखने मिलेगी। फिर आइसलैंड के सामने टीम टू वन से विन की है, फिर यहाँ से बोस्निया के सामने टू जीरो से विन की है, और लक्समबर्ग और चिले के सामने टीम डिफेंसिव ड्रॉ खेली है, और मोंटेनेग्रो के सामने टीम अटैकिंग ड्रॉ खेली है। तो फिलहाल के टाइम पर परफॉर्मेंस स्लोवाकिया का अटैकिंग वाइज भी अच्छा है, डिफेंस वाइज भी कहने की टीम अच्छा कर सकती है आज के मैच में भी, लेकिन ज़्यादा गोल डिफेंस कंसीड नहीं करते अगर मैच को हारती भी है तो। ओके, तो यहाँ से पता चलता है कि डिफेंस इस टीम का फिलहाल टाइम पर बेटर है। तो अब हम बात करते हैं पोर्टुगल का जो रिसेंट फॉर्म है उसके अनुसार क्या है परफॉर्मेंस, तो चलिए देखते हैं। तो गाइस पोर्टुगल के रिसेंट फॉर्म देखा जाए तो पिछले छः मैच में से पाँच मैच में इस टीम ने जीत हासिल की है, बल्कि एक मैच में लॉस का सामना भी किया, बल्कि अटैक वाइज two three point three goal पर मैच स्कोर किया, डिफेंस वाइज zero point three goal पर मैच स्कोर कंसीड किया। तो फिलहाल के टाइम पर अटैक वाइज भी डिफेंस वाइज भी पोर्टुगल काफ़ी मजबूत टीम है। ओके, अब पिछला मैच जो खेला है आइसलैंड के सामने टीम वन जीरो से विन की है, बोस्निया के सामने थ्री जीरो से विन किया, लक्समबर्ग के सामने सिक्स जीरो से विन की है, और लिचटेनस्टाइन के सामने टीम फोर जीरो से विन की है। एक मैच जरूर ये मोरक्को के सामने हारी थी, वो कप का मतलब फीफा कप में हारी थी, और उसी मुकाबले स्विट्जरलैंड के सामने खेली ये टीम सिक्स वन से विन की है। तो रिसेंट फॉर्म पोर्टुगल का अटैक से भी और डिफेंस से भी काफ़ी शानदार देखने को मिलता है। अटैक तो आपको पूरा रोनाल्डो देखने को मिलेगा, तो यहाँ से उम्मीद कर सकते हो कि इसके पास गोल की काफ़ी ज़्यादा भरमार है। ओके, तो रिसेंट फॉर्म पोर्टुगल का अटैक वाइज भी डिफेंस वाइज भी काफ़ी शानदार है। तो फाइनली गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच की स्कोर लाइन prediction क्या होनी चाहिए, मतलब कितने गोल होने चाहिए इस मैच में और कौन सी टीम इस मैच को एग्जैक्टली जीतनी चाहिए। तो चलिए इस मैच को प्रेडिक्ट कर लेते हैं। तो इस मैच की स्कोर लाइन निकालने से पहले मैं आपको इन तीनों फॉर्मेट को समझाऊंगा और इन तीनों फॉर्मेट में जो टीम बेटर यानी फेवरेट टीम रहेगी वो आपके सामने आ जाएगी। देखो पहले हम दोनों टीम को फीफा रैंक के अनुसार कंपेयर करेंगे, उसके बाद दोनों टीम का हमने हेड टू हेड मैचेस देखें, दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस के अनुसार भी कंपेयर करेंगे और दोनों टीम का हमने रिसेंट फॉर्म देखा तो उसके अनुसार भी दोनों टीम को कंपेयर करेंगे। तीनों फॉर्मेट में दोनों टीम को कंपेयर करने के बाद जो टीम बेटर रहेगी वो आपके सामने रहेगी। देखो फीफा रैंक के अनुसार आपने देखा होगा कि यहाँ पर सैंतालीसवें नंबर पर आपको स्लोवाकिया देखने मिलेगी और नाइन्थ पर आपको देखने मिलेगी पोर्टुगल। तो यहाँ पर कौन सी टीम मजबूत है? पोर्टुगल है। ओके, बात करें दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस के बारे में तो अभी तक स्लोवाकिया ने इस टीम के सामने अच्छा रिजल्ट प्राप्त नहीं किया, बल्कि पोर्टुगल ने इस टीम के सामने काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया है पिछले दो मैच में, आपने ये चीज़ देखी भी होगी। तो यहाँ पर भी पोर्टुगल मजबूत है। दोनों टीम का हमने रिसेंट फॉर्म देखा तो रिसेंटली स्लोवाकिया ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, अटैक वाइज भी और डिफेंस वाइज भी ये टीम जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती, लेकिन पोर्टुगल इससे भी बेटर डिफेंस और अटैक को लेकर बैठी है। तो यहाँ पर भी आपको कहीं ना कहीं पोर्टुगल ही मजबूत देखने को मिलेगी। तो इसीलिए मैं इस टीम में मतलब आज के मैच में पोर्तुगाल को एक फेवरेट टीम मान चलता हूँ। तो फाइनली गाइस अब बात आती है कि अब इस मैच की स्कोर लाइन prediction क्या होनी चाहिए, मतलब कितने गोल होने चाहिए और इस मैच में कौन सी टीम विन करनी चाहिए। तो दोस्त मुझे लगता है कि कम से कम पोर्टुगल की तरफ से आज के मैच में दो गोल तो आ जाएंगे, क्योंकि ज़्यादा गोल की उम्मीद इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि दूसरी टीम का डिफेंस अच्छा है। ओके, और मुझे लगता है कि स्लोवाकिया इस मैच में आज भी गोल नहीं कर पाएगी, तो इसलिए मेरा इस मैच की स्कोर लाइन prediction अभी के लिए है जीरो टू। अब जीरो टू के prediction के अनुसार क्या रहनी चाहिए इस मैच में हमारी टीम और किस किस प्लेयर को हमें अपनी टीम में रख कर चलना चाहिए, क्योंकि अब तक जो मैंने वीडियो में इन्फॉर्मेशन दी है ना वो ये दी है कि जब आप टीम बनाते हो तो अब आपको माइंड में ये चीज़ होनी चाहिए कि इस मैच को कौन सी टीम जीतेगी और इस मैच में एग्जैक्टली कितने गोल होंगे। अभी तक मैंने आपको यही समझाया है, लेकिन अब हम प्लेयर्स के लाइनअप को देखेंगे, लाइनअप के हिसाब से आपको प्लेयर्स को चूज करना है और उनका प्लेयर्स का स्टेट्स भी दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हमने स्लोवाकिया के पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर के स्टेट्स पर नज़र डालते हैं। तो फ्रेंड्स स्लोवाकिया की पॉसिबल लाइनअप आपको इस प्रकार देख मिलेगी। अब ये लाइनअप रही तो हम किस किस को प्लेयर को लेकर चलें। देखो पहली बात तो गोलकीपर तो हमें आज के मैच में स्लोवाकिया के लेना है। पोर्टुगल एक बहुत अटैकिंग और डिफेंसिव टीम है तो उसका तो गोलकीपर टेस्ट होगा नहीं, तो यही होगा, तो इन्हीं को लेकर चलेंगे। अब हम बात करें डिफेंडिंग सेक्शन में, तो इस टीम के पास डिफेंडर दो बेटर हैं मेरे अकॉर्डिंग। डेविड हैंक को डिफेंसिव वर्क अच्छा कर लेता है, इंटरसेप्शन टैकल का ज़्यादा पॉइंट आज के मैच में दे सकता है, लेकिन मिलान एक हेडर वाइज काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस रखता है, क्लब लेवल पर खेलता है, मतलब इटली के सेरिया लीग में खेलता है। फिर यहाँ से वावरो ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, ओके। यहाँ से पेकारिक है, इनको भी ज़्यादा भरोसा, मतलब इस पर भी ज़्यादा भरोसा नहीं करूँगा। देखो चार डिफेंडर में से हमारे पास दो हैं, दो में से एक को चूज करना है, या डेविड हैंक को या मिलान। देखो मैं अपनी टीम में मिलान को लेकर चलूँगा, क्यों? क्योंकि नेशनल टीम के लिए ना बड़े प्लेयर्स काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो मैं अपनी टीम में अभी के लिए डुबराकोवा और यहाँ से इस टीम के मतलब डिफेंडर जो सेंटर बैक भूमिका खेलेगा मिलान, इन दोनों को लेकर चला हूँ। अब हम बात करें सेंटर मिडफील्डर की भूमिका में जो आपको देखने को मिलेगा हमशिक है, यहाँ से लबोट का है और यहाँ से कुक का है। देखो चार तीनों जो प्लेयर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस करते हैं डिफेंस वाइज भी और अटैकिंग वाइज तो मैं ज़्यादा इन पर भरोसा करता नहीं, लेकिन मैं अपनी टीम में जरूर दो प्लेयर हमशिक को लेकर चलूँगा और यहाँ से लोबोट का को इसलिए पिक करूँगा क्योंकि ये भी इटली की लीग में खेलता है और वहाँ पर ये काफ़ी अच्छा खेला हुआ है, तो मुझे उम्मीद है कि आज भी अच्छा कर सकता है। कुक को अगर आपको रखना है तो ले सकते हो, थोड़ा सा अटैकिंग खेलेगा लेकिन स्लो पोर्टुगल के सामने गोल नहीं आए तो इतना ज़्यादा डिफेंस वर्क नहीं करेगा। रॉबर्ट मार्क है, आपने देखा होगा कि ये ऑस्ट्रेलिया के ए लीग में खेलता है सिडनी एफसी के लिए और वहाँ पर इसने काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया था। लेकिन आज पोर्टुगल है भाई, सिडनी ए लीग नहीं है, तो यहाँ पर कर भी सकता है वो, लेकिन चांस आर लेस। ओके, फिर यहाँ से पोलिकुआ है, ज़्यादा उम्मीद नहीं करूँगा। यहाँ से सच रैम पर भी ज़्यादा उम्मीद नहीं करूँगा। देखो अगर कोई हल्की टीम होती ना, मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट कर देता कि आप इन दोनों अटैकर को लेकर चलें, इन तीनों को लेकर चलें, लेकिन टीम ही काफ़ी मजबूत है, तो उस कंडीशन में अभी के लिए गोलकीपर मिलान और इस टीम हमसिक और यहाँ से लोबोट को, ये चार ही प्लेयर्स मैं लेकर चला हूँ। अगर आपको रखना है तो अटैकिंग वाइज टीम, तो यहाँ से इन दोनों को रख सकते हो। बाकी हर एक प्लेयर्स के यहाँ पर आपको मैंने स्टेट मैंशन किए हैं कि कौन से प्लेयर ने टीम के लिए कितना मैच खेले हैं और कितना मैच में स्टार्ट किया है और कौन सा मैच में वो नब्बे मिनट खेला और कितने गोल और कितने असिस्ट किए हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल तौर पर बता ही देता हूँ, अभी के लिए जुराज कुक्का का रिकॉर्ड दिखा देता हूँ। ओके, इसने चार मैच खेले टीम के लिए, चारों मैच में स्टार्ट किया, ऑलमोस्ट जब भी खेला टीम के लिए नब्बे मिनट खेला, अभी तक गोल और असिस्ट नहीं आया। तो इतनी वीक टीम है ये टीम, ज़्यादा गोल नहीं कर पाती। ओके, तो आप यहाँ से हर एक प्लेयर्स का स्टेट्स को इस तरह रीड आउट कर सकते हो। तो दोस्त अब हम बात करते हैं जो सेकंड टीम है पोर्टुगल, उसकी पॉसिबल लाइनअप क्या है और प्लेयर्स का स्टैट्स क्या है। तो चलिए नज़र डालते हैं टीम के स्टैट्स पर। तो फ्रेंड्स आपको पोर्टुगल की पॉसिबल लाइनअप इस प्रकार देखने मिलेगी। अगर यही लाइनअप रही तो हमें किस किस को लेकर चलना। पहली बात करें गोलकीपर, गोलकीपर तो हम इसके मैच में नहीं लेंगे, पोर्टुगल का नहीं लेंगे, क्योंकि ये टीम डिफेंस से भी अच्छी है, अटैक से भी अच्छी है, तो उस टीम का ही गोलकीपर ज़्यादा टेस्ट होगा। अब हम बात करें सेंटर बैक में आपको सिल्वा, डियास, परेरा, देखो तीनों प्लेयर्स काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े क्लब के लिए खेल चुके हैं और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। डियास आप देखते हो ये मैनचेस्टर सिटी के लिए खेलता है और यहाँ से सिल्वा आपको पता होगा कि अजेक्स या बेनफिका, इन दो में से एक में खेलता है। और यहाँ से परेरा तो आपको पता है ये फिलहाल के टाइम पर काफ़ी आई थिंक याद नहीं आ रहा, लेकिन पीएसजी या बायर्न म्यूनिख इन दो में से किसी एक क्लब के लिए खेलता है, लेकिन काफ़ी अच्छा इसका भी रिकॉर्ड रहा है, लेकिन इस सीजन में इतना खास परफॉर्मेंस नहीं है, ये चीज़ बता दूं। जो कैंसल ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट प्लेयर, पिछले सीजन ये मैनचेस्टर सिटी के लिए खेला था, इस सीजन में अब ये बायर्न म्यूनिख खेलेगा। ओके, तो ये भी एक बेटर ऑप्शन है। अब यहाँ से राफेल गुरारा है और ये भी आप जानते हो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा क्रॉसेस निकालता है, असिस्ट बहुत ज़्यादा करता है, गोल का भी चांसेस बनाए रखता है, तो इनको भी हम ड्रॉप नहीं करेंगे बल्कि लेकर चलेंगे। ब्रूनो फर्नांडीज मैनचेस्टर यूनाइटेड का एज ए नंबर टेन खेलता, कभी कभी सेंटर मिडफील्डर की भूमिका निभाता। पालिहिन हो मैं ज़्यादा उम्मीद इससे नहीं करूँगा, लेकिन पॉइंट ये फिर भी दे जाएगा। यहाँ से रोनाल्डो ऑब्वियसली फॉरवर्ड है और यहाँ से फिलिक्स भी एज ए एटलेटिको मैड्रिड के लिए काफ़ी अच्छा खेल चुका है और यहाँ बर्नार्डो सिल्वा ये भी मैनचेस्टर सिटी के लिए खेल चुका है। ओके, तो यहाँ से आप अगर कंपेयर करोगे प्लेयर्स को तो ये टीम बहुत ही ज़्यादा अटैकिंग और डिफेंस वाइज टीम है। ओके, अभी के लिए हम जो प्लेयर पिक करेंगे, अभी मैं उन क्लिक कर रहा हूँ, तो इनको तो आपने लेकर चलना ही चलना, कंडीशन चाहे कोई भी हो, लेकिन ये वो प्लेयर्स हैं जो आज के मैच में आपको एक एक्स फैक्टर के रूप में देखने मिलेंगे। अब यहाँ से बर्नार्डो सिल्वा लेना या अपनी टीम में फिलिक्स लेना, ये दोनों में आपकी एक चॉइस रहेगी, लेकिन पोजीशन वाइज फिलिक्स बेटर है। अगर पोजीशन बर्नार्डो सिल्वा की इधर आई तो मैं उस कंडीशन में बर्नार्डो सिल्वा को लेकर चलूँगा। ओके, अब हम अभी के लिए सिल्वा ए सिल्वा को एंद्रे सिल्वा को भी लेकर चलेंगे। डेलिन परेरा लेना नहीं लेना वो लाइनअप पर डिपेंड रहेगा। अभी के लिए मैं इनको लेकर ड्रॉप करके चला हूँ। देखो सीधी सी बात, सात प्लेयर हमारी टीम में Ronaldo, Bernardo Silva, Cancelo, फर्नांडीज, रूबिन डियास, सिल्वा, ये सात वो प्लेयर्स हैं जिनको अभी के लिए मैं लेकर गया हूँ। बाकी हर एक प्लेयर्स के यहाँ पर स्टेट्स मेंशन है कि कौन से प्लेयर ने टीम के लिए कितने मैच खेले, कितने मैच में स्टेट मतलब स्टार्ट किया है, कौन सा प्लेयर नब्बे मिनट खेला, कितने गोल कितना असिस्ट किए। जैसे कि एग्जाम्पल तौर पर आप बता दूं, रोनाल्डो का रिकॉर्ड दिखा देता हूं इस टीम के लिए। पाँच मैच खेला है, चार मैच में स्टार्ट किया, ऑलमोस्ट जब भी खेला नब्बे मिनट खेला, दो गोल कर चुका है, दो असिस्ट निकाल चुका है, तो रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। ओके, तो आप इन्हें आराम से ले लेना। डियागो जोटा मुझे चांसेस कम लग रहे हैं खेलने के, खेल जाए तो आप इन्हें रख सकते हो। बाकी हर एक प्लेयर्स का स्टेटस आपके सामने है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। दोस्त मैंने दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप देखी, लाइनअप के अनुसार मैंने आपको बताया कि दोनों टीम की तरफ से हमें ग्यारह प्लेयर चूज करना है, सात इसकी तरफ से, सात चार उसकी तरफ से, क्योंकि वीक और स्ट्रॉन्ग में यही फ़ायदा रहता है, हमें सात चार का कॉम्बिनेशन मिलने का मौका मिल जाता है। ओके, तो मैं इसी कॉम्बिनेशन को आज भी ध्यान में रखते हुए अपनी टीम को क्रिएट करूंगा। अब हमने जो स्कोर लाइन प्रेडिक्शन रखी इस मैच की जीरो टू, उस प्रेडिक्शन के अनुसार हमें इस मैच की टीम को क्रिएट करना है। तो चलिए इस मैच की फैंटेसी की टीम पर ही नजर डालते हैं। और हाँ दोस्त, अगर आपको वीडियो पसंद आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को लाइक भी कर देना। ओके, तो चलिए देखते हैं टीम।
तो अभी के लिए मैं ये टीम बना के चला हूँ। अब कैप्टनसी की अगर इस टीम में बात की जाए तो कैप्टन तो ऑब्वियसली हमारी टीम में रोनाल्डो रहेगा, क्योंकि पेनल्टी यही लेगा। ओके, ये रोनाल्डो आपको यहाँ पर फोटो शो भले ही ना हो रहा हो, लेकिन कोई ना। ओके, वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो आपके पास ऑप्शन दो हैं आज के मैच में। यहाँ से जो कैंसेलो है और आपके पास ब्रूनो फर्नांडीज है। दोनों एक बेहतरीन मतलब प्लेयर्स हैं जिनका असिस्ट का और गोल का चांसेस बने रहते हैं। मैं अपने डिफेंडिंग सेक्शन में इसलिए वाइस कैप्टन देखें क्योंकि चांसेस ज़्यादा रहेंगे, ये बिना गोल के पॉइंट भी देगा और क्लीन शीट का भी चांसेस बने रहेंगे, असिस्ट का पोटेंशियल हाई रहता है। ओके, तो अभी के लिए इन दोनों को लेकर चला। मैंने मिलान को लिया अपनी टीम में और यहाँ से कुक्का को लिया है और यहाँ से लोबोटका को रख के चला हूँ, या सिल्वा को लिया है और यहाँ से डेलिन परेरा को लिया है। लेकिन पोर्टुगल आज के मैच में कुछ प्लेयर को टेस्ट कर सकती है, जैसे कि रिमोन होर्टा है और गोंजालो रमोस है, वो काफ़ी अच्छे प्लेयर्स हैं। लेकिन जो भी चेंजेस होंगे वो आपको लाइन अप आने के बाद टेलीग्राम चैनल पर अपडेट मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है ना वो इसी वीडियो का टॉप के कमेंट में है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है और इस मैच की फाइनल टीम भी वहीं पर मिलेगी। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर एंड बाय। अभी के लिए कैप्टन पहले बता दो रोनाल्डो है और सॉरी कैप्टन हमारा रोनाल्डो रहेगा और वाइस कैप्टन हमारी टीम में अभी के लिए कैंसिलो रहने वाला है। तो ये दो बेस्ट ऑप्शन है अभी के लिए मेरे हिसाब से, तो इन्हीं दोनों को मैं अपनी टीम में as a captain vice captain लेकर चला हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, take care and bye guys.